हर जगह तू ही तू, हर जगह तू ही तू, मैं जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू।
सभी प्रभु प्रेमियों को मेरा प्यार भरा राधे राधे। बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं, महाराज हम इतना अच्छा करते हैं, हम ये करते हैं, हमारे साथ अच्छा नहीं होता, हमारे साथ ये नहीं होता है। आपने शायद एक कहावत नहीं सुनी है, नेकी कर कुआं में डाल, अच्छा करो और भूल जाओ। हम लोगों को उस अच्छाई का फल भी इसलिए नहीं मिल पाता है क्योंकि हम अच्छा तो करते हैं, लेकिन एक बार अच्छा किया और उसको सौ जगह गा दिया तो उस अच्छाई का जो फल मिलना था वो मिला ही नहीं। नेकी कर कुआं में डाल किसी ने ऐसे ही नहीं कहा, बहुत बड़ी बात कह दी किसी ने, अच्छा करके तुरंत भूल जाओ, परोपकार करो। गांधी बापू ने भी कहा था, पर दुख उपकार करे कोई उर अभिमान न आने रे, वैष्णव जन तो तैने कहिए जो पीर पराई जाने रे। आज लोग कहते हैं ना बाहुबली, कई लोग कहते हैं बड़ा दबंग है, बड़ा ऐसा है, बड़ा वैसा है। आज लोगों की संख्या ये कहने में बहुत कम हो गई, ये बड़ा साधु सेवी है, ये बड़ा परोपकारी है, ये बड़ा अच्छा है, ये दूसरों का दुख नहीं देख सकता, ये बड़ा हेल्पफुल है, दूसरों की हेल्प करता है। ऐसे लोगों की संख्या कम हुई है। वजह हमारा व्यसन, हमारी आदतें। गोस्वामी तुलसीदास बाबा ने रामायण में लिखा है, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। जो व्यक्ति दूसरों का भला करना जानता है उसके बराबर कोई पुण्य नहीं है, और जो व्यक्ति दूसरों का बुरा करता है उसके बराबर कोई पाप नहीं है। अब आपको यहां ये डिसाइड करना है, आपको धर्मात्मा बनना है क्या अधर्मी बनना है। मेरे देश का इतिहास कितना सुंदर है, जहां जटायु भी परोपकार करता है, बंदर भी परोपकार करते हैं, पेड़ पौधे तो दिन रात परोपकार। पेड़ पौधे कहने को हम इंटेलिजेंट हैं, कहने को हम बुद्धिमान हैं, कहने को हम सोचने वाले लोग हैं, लेकिन कभी इन जड़ों से जाके पूछा है? पेड़ छांव देता है, पेड़ ऑक्सीजन देता है, पेड़ फल देता है, इसके बावजूद भी कभी नहीं कहता कि मैंने आपको ऑक्सीजन दिया, मैंने आपको छांव दी, मैंने आपको फल दिया। कभी कहा उसने? नहीं कहा। लेकिन यहां हमारे घर में कोई एक व्यक्ति आ जाए तो हम घमंड के मारे उसे अगर चाय पूछ लें तो तुम भूल गए, तुम्हें उस दिन मैंने चाय पिलाई थी। अरे तेरा भला हो।
तुम्हें एक चाय याद है, पर तुम्हें कोई जिंदगी भर कुछ खिला पिला रहा है, तुम्हें जिंदगी भर तुम्हारा पेट कोई भर रहा है, ये तुम्हें याद नहीं। अरे हम कौन होते हैं अच्छा और बुरा करने वाले? अच्छा करने वाला कोई और है, वही हमें अच्छा कराना है, वही हमारे पास ये अवसर देता है, मौका देता है, जैसे हम। तो आप सबको मैं एक बात कहना चाहता हूं, अच्छा करो, नेकी कर दरिया में डाल। अच्छा कर्म करके भूल जाओ। जब आप अच्छा कर्म करोगे और भूल जाओगे, क्योंकि धर्म नहीं भाई परहित सरिस, तुम्हारी वजह से किसी की आंख में आंसू नहीं आना चाहिए, तुम्हारी वजह से किसी के अधरों पर स्माइल आनी चाहिए। जब तुम्हारी वजह से किसी के अधरों पर स्माइल आएगी तो तुम गारंटी से ये कह सकते हो कि मैं भगवान से मिलने लायक हूं। कौन है ये लोग जिनको हम सुख और दुख देते हैं? इन सब में भगवान समाया है, इन सब में ईश्वर का अंश है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, ईश्वर के अंश हैं ये सब। एक तरफ हम मंदिर में जाके भगवान की पूजा करते हैं, एक तरफ ईश्वर के अंश को आ, हम लोग दुख देते हैं। आप एक ही बात बताइए, कोई आपसे अपना काम निकलवाना चाहे और आप ही के बच्चों को वो तकलीफ दे तो आप प्रसन्न होगे क्या अप्रसन्न होगे? आप अप्रसन्न होगे, आप उसे क्रोधित हो जाओगे। तू मुझसे काम निकालना चाहता है, मेरे बच्चों को दुख देता है। ठीक वैसे ही भगवान की स्थिति है। जब हम उसी के बच्चों को तकलीफ देते हैं, दुख देते हैं, तो भगवान हमें कभी क्षमा नहीं करता है। वो कहता है तुम किसी के दुख का कारण मत बनो, तुम किसी के सुख का कारण बनो। और जब हम किसी के सुख का कारण बन जाते हैं तो निश्चित तौर पर हमारे घर पर, हमारे द्वार पर सुख लाइन लगाकर खड़े रहते हैं। आप सबसे मेरा आग्रह है, सुख का कारण बनिए, किसी की स्माइल का कारण बनिए, किसी के आनंद का कारण बनिए, किसी के आंसुओं का, दुख का कारण आप मत बनिए। अगर आप ऐसा कर सके तो आप ईश्वर से मिल सकोगे, आप उन्हें आनंद से कह सकोगे कि मैं आपके लोगों की सेवा करके आया हूं। जाइए अपने शहर में निकलिए और देख लीजिए कभी एक दिन कि कोई भूखा तो नहीं है। सर्दियों में कभी निकल जाइए, देख लीजिए आपके शहर में कोई ऐसा तो नहीं है जो ठंड से सिकुड़ रहा हो। कर दीजिए उसकी मदद, खिला दीजिए किसी को भोजन, पिला दीजिए किसी को जल, बन जाइए किसी का सहारा, पाल लीजिए उन दो बच्चों को जो आपके नहीं है। मुझे नहीं पता कि आपकी औलाद आपको कितना सुख दे पाएगी, लेकिन मैं गारंटी से कहता हूँ, ये जो औलाद है ना, ये जो संसार है, जिनको आप जानते नहीं और उनकी भी मदद अगर आपने की तो आपको बहुत सुख मिलेगा। पर दुख के उपकार करे कोई, किसी के दुख में उनकी मदद करना और, और अभिमान ना आने रे, अभिमान नहीं आना चाहिए कि मैंने किया है। जब आप इस तरीके की ज़िंदगी जियोगे तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ इंटरनली आप निश्चित तौर पर हैप्पी होगे, आपका लोक भी सुधरेगा और परलोक भी सुधर जाएगा। चलिए मानवता में कुछ खुशियों के पुष्प, कुछ आनंद के पुष्प एक दूसरे के ऊपर बिखेर देते हैं। सिर्फ तिजोरी में ही बंद करके नहीं जाते उन खुशियों को, उन खुशियों को हम लोग थोड़ा सा उड़ा देते हैं लोगों में, आनंद को बांट देते हैं। कहते हैं ना, बांटने से हर चीज जो भी हम आनंद बांटेंगे तो वो बढ़ जाएगा। आइए हम और आप सब एक कदम बढ़ाएं परोपकार की तरफ। परोपकार की तरफ जब हम ये कदम बढ़ाएंगे तो हमारे घर में खुशियां हमारी तिजोरी में आएंगी, ऐसा मेरा मानना है। दूसरों का हित करते रहिए, दूसरों का भला करते रहिए, चुगली मत कीजिएगा दूसरों की, प्रशंसा करते रहिए। चुगली अपनी कीजिए, प्रशंसा दूसरों की, यही मेरे ठाकुर को प्रिय है। राधे राधे बोलना पड़ेगा।
राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम राधे श्याम।
Vishwa Shanti Seva charitable trust के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें। यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज। फेसबुक पर पूज्य महाराज जी के आधिकारिक पेज को लाइक करने के लिए DEVKINANDAN THAKUR JI सर्च करें। ट्विटर पर पूज्य महाराज जी को D N underscore Thakur underscore ji follow करें।